बिहार की राजधानी पटना में तेईस जून को विपक्षी एकता की बैठक को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। इस बैठक में आने वाले मेहमानों को सीएम nitish kumar अपनी खास मिठाई खिलाएंगे। मेहमानों के लिए नालंदा जिले के सिलाव का खाजा और लिट्टी चोखा की व्यवस्था की गई है। पहले यह बैठक पटना के ज्ञान भवन में होनी थी, लेकिन अब यह बैठक मुख्यमंत्री आवास के एक अन्य मार्ग स्थित नेक संवाद कक्ष में होगी। इसके अलावा गैर बीजेपी दलों के राज्यों से आने वाले नेताओं के लिए ठहरने और खाने पीने की अलग अलग व्यवस्था की गई है। पटना के बड़े होटलों में रूम बुक कर दिए गए हैं। साथ ही कई नेताओं को राजकीय अतिथि घोषित कर उन्हें राजकीय अतिथिशाला में ठहराने की व्यवस्था की गई है। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar विपक्षी एकता की बैठक की अगुवाई करेंगे। उन्होंने अपने मेहमानों के लिए खास व्यवस्था की है। खास तौर से खान पान को लेकर सीएम nitish ने खासा तैयारी की है। सूत्रों के मुताबिक जिस दिन बैठक होगी उस दिन कई तरह के बिहारी व्यंजनों को परोसा जाएगा। मुख्यमंत्री के गृह जिला नालंदा के सिलाव का खाजा मंगाया जा रहा है। इसको लेकर ऑर्डर भी दे दिए गए हैं। इसके साथ ही बिहार के प्रसिद्ध लिट्टी चोखा, धनरुआ की लाई और मनेर के लड्डू भी परोसे जाएंगे। पटना के एक बड़े होटल को खान पान की व्यवस्था सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी दी गई है। इसमें बिहार के हर आइटम को बनाने की जिम्मेदारी दी गई है। खास तौर पर यहाँ के पारंपरिक भोजन को बनवाया जाएगा। गर्मी की वजह से शरबत के साथ छाछ की भी व्यवस्था की जाएगी। नारियल पानी और अलग अलग पेय पदार्थ भी दिए जाएंगे। स्टार्टर में साउथ इंडियन और पंजाब के कुछ आइटम को रखा जाएगा। बाहर के राज्यों से आने वाले अतिथियों के लिए राजकीय अतिथिशाला दुरुस्त किया गया है। कई राज्यों के मुख्यमंत्री आ रहे हैं तो उन्हें राजकीय अतिथि घोषित करते हुए उन्हें राजकीय अतिथिशाला में ठहराया जाएगा। कुछ नेता उसी दिन वापस लौट जाएंगे। दूसरी तरफ राहुल गांधी का सदाकत आश्रम में एक मीटिंग भी है। इसको लेकर राहुल गांधी से मिलने वाले नेताओं की संख्या अधिक होगी, इसलिए राहुल गांधी एक बड़े होटल में रुकेंगे। केंद्र की मोदी सरकार के खिलाफ nitish kumar की मुहिम विपक्षी पार्टियों को एक प्लेटफॉर्म पर लाने की कोशिश है। जेपी आंदोलन के बाद एक बार फिर बिहार केंद्र की सत्ता के खिलाफ राजनीतिक धुरी बन रहा है और इसकी अगुवाई बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar कर रहे हैं।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।